Hello students, welcome back to our channel. और आज हम फिर कंटिन्यू कर रहे हैं अपने लिए एक न्यूमेरिकल Fund Flow Statement. देखिए ऑलरेडी हम पिछली वीडियोस में Fund Flow Statement को समझ चुके हैं, लेकिन जो टेक्निकल क्वेश्चन है, जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन में डिफरेंट डिफरेंट है। इसलिए हम डिफरेंट डिफरेंट और वीडियोस को लेकर सो that कि हम Fund Flow Statement को पूरी तरह समझ सकें, एक न्यूमेरिकल आज आपके लिए और लाए हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस न्यूमेरिकल को कि क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन में हमसे कह रहा है from the following balance sheet prepare source and application of fund and working capital changing statement. यानी कि वो दो चीजें हमसे पूछ रहा है, एक पूछ रहा है schedule of change in working capital और एक पूछ रहा है Fund Flow Statement, और वर्किंग नोट हमें बनाना ही होता है। अब क्वेश्चन में क्या-क्या दिया हुआ है वो आप देख लीजिए। आपको जिस तरह से एक बैलेंस शीट दी हुई है वैसे ही एक बैलेंस शीट दी हुई है, और इसमें से सबसे पहला जो काम होता है हमारा कि करंट असेट्स और करंट लायबिलिटीज को अलग करके शेड्यूल में लिख दूं, यानी आधा क्वेश्चन समाप्त हो जाए हमारा। तो आधा क्वेश्चन समाप्त कर रहे हैं। हमारे पास हैं क्या-क्या चीजें, क्रेडिटर, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस और बैंक ओवरड्राफ्ट, ये तीन चीजें लायबिलिटी में हैं। ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन के अंदर, क्रेडिटर, आउटस्टैंडिंग और ओवरड्राफ्ट तीन चीजें हैं, और एक है प्रपोज्ड डिविडेंड। देखिए लिखा तो उन्होंने करंट लायबिलिटी में है, लेकिन हम प्रपोज्ड डिविडेंड और टैक्स को अब करंट लायबिलिटी में यूज नहीं करेंगे, और यही सभी एक्सपर्ट की राय भी है, तो हम इसको नॉन करंट लायबिलिटी की तरह ट्रीट करेंगे। ठीक है, इसके बाद है हमारे पास करंट असेट्स। करंट असेट्स में हमारे पास तीन असेट्स हैं, स्टॉक, डेटर और कैश। स्टॉक, डेटर और कैश, इनकी वैल्यू लिख ली है। करंट लायबिलिटीज की तीनों की वैल्यू लिख ली है। असेट्स इंक्रीज तो इंक्रीज, डिक्रीज तो डिक्रीज। क्लियर? जबकि लायबिलिटी में अपोजिट होगा, इंक्रीज तो डिक्रीज और डिक्रीज तो इंक्रीज। हो गया हमारे पास। टोटल करंट असेट्स का टोटल ले लिया बहुत ईयर का, इसी तरह से करंट लायबिलिटी का टोटल ले लिया बहुत ईयर का, और डिफरेंस कर दिया तो निकल कर आ गई हमारे पास वर्किंग कैपिटल, जो तैंतीस हजार से रह गई बत्तीस हजार पांच सौ, यानी पांच सौ रुपए का हमारे पास डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। ठीक है, टोटल ले लिया, इधर से भी ले लीजिए, डिक्रीज का टोटल ज्यादा है, इंक्रीज का कम है, तो पांच सौ रुपए डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। तो डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल हमारे पास सॉल्व हो गया, यानी क्वेश्चन में से आधा पार्ट हमारा सॉल्व है। अब हमारे पास क्या-क्या बचा है उसके अकॉर्डिंग हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हमारे पास क्वेश्चन में है शेयर कैपिटल, हमारे पास क्वेश्चन में है reserve and surplus, statement of PL, preliminary expenses और नॉन करंट लायबिलिटीज में है डिबेंचर और एक प्रपोज डिविडेंड जो हमें पूरा करना है। नॉन करंट असेट्स में है प्लांट और गुडविल, दो चीजें हैं। सही है। अब हमें यूज करनी है अपनी एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम अपने क्वेश्चंस को पूरा करते रहेंगे। तो पूरा करने के लिए क्वेश्चन में कौन-कौन सी एडजस्टमेंट दी गई हैं पहले उन्हें पढ़ लेते हैं। वो कह रहे हैं business was purchase during the year by issue of twenty five thousand share.
इस साल हमने पच्चीस हजार रुपए के शेयर इशू किए और पच्चीस हजार रुपए के डिबेंचर इशू किए, लेकिन बिजनेस को परचेज करने के लिए, यानी कैश में हमारे पास पैसा नहीं आया। हमने पचास हजार रुपए के शेयर और डिबेंचर इशू किए, लेकिन कैश नहीं आया। आया क्या, वो इसकी अंतिम लाइन में आप पढ़ सकते हैं कि बीस हजार रुपए की मशीन आई, पांच हजार का स्टॉक आया, पंद्रह हजार रुपए के डेटर आए और पांच हजार रुपए के क्रेडिटर्स आए। अब आप इस बात को समझेंगे तो क्या क्या है, मशीन बीस हजार रुपए की, स्टॉक पांच, बीस और पांच पच्चीस, पंद्रह हजार रुपए के डेटर यानी चालीस हजार रुपए और क्रेडिटर हैं फाइव थाउजेंड के, क्रेडिटर तो अपोजिट है, माइनस करना होगा यानी पैंतीस हजार। आपने जो असेट्स खरीदी जिसके लिए आपने पैसे पेमेंट किए या शेयर और डिबेंचर दिए वो थे पचास हजार रुपए और मुझे जो नेटवर्थ मिल रही है वो मिल रही है पैंतीस हजार रुपए की। तो ये आपने पढ़ा होगा कई बार, जब हम कोई बिजनेस खरीदते हैं और असेट्स की वैल्यू है कम और पे कर रहे हैं ज्यादा, तो वो कहलाती है हमारी गुडविल। तो डायरेक्ट फोकस हम कर लेते हैं अपनी गुडविल पर। तो गुडविल की बात देखें तो पचास हजार रुपए के शेयर डिबेंचर इशू किए और असेट्स आई पैंतीस हजार रुपए की, तो पंद्रह हजार रुपए की है गुडविल। अब गुडविल के पॉइंट को बहुत अच्छे तरीके से हम समझ लें। गुडविल में क्या दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर, गुडविल हमारी बैलेंस शीट में पंद्रह हजार रुपए की है। ध्यान से देखिए कि गुडविल पंद्रह हजार रुपए की है और पंद्रह हजार रुपए की हमने और परचेज की है। तो गुडविल बैलेंस शीट में, नई बैलेंस शीट में दो हज़ार पंद्रह में तीस हजार रुपए की होनी चाहिए। पंद्रह की तो ऑलरेडी है दो हज़ार चौदह में, पंद्रह की में हमने और ले ली तीस हजार रुपए की, लेकिन जो बैलेंस शीट हमें कह रही है कि गुडविल है केवल पच्चीस हजार रुपए की, गुडविल है केवल पच्चीस हजार रुपए की। इसका मतलब है कि पांच हजार रुपए की गुडविल को राइट ऑफ किया गया, यानी कि इस साल की एडजस्टेड पीएल अकाउंट में, एडजस्टेड पीएल अकाउंट में ये पांच हजार रुपए की गुडविल राइट ऑफ होगी। तो पांच हजार रुपए की गुडविल राइट ऑफ होगी, ये हमने ले लिया है यहां पर कि पांच हजार रुपए की गुडविल राइट ऑफ होगी। अब देखिए क्वेश्चन में आगे कंटिन्यू करते हैं जैसे जैसे हमें क्वेश्चन समझ में आता जा रहा है। इसके बाद हम अगला स्टेप मशीन का उठा सकते हैं, क्योंकि इसमें जो डिटेल दी हुई है आप उसे पढ़ लीजिए। सेकंड पैराग्राफ में वो कह रहा है डेप्रिसिएशन छह हजार रुपए का लगाया गया इस साल और एक मशीन हमने फिफ्टीन हंड्रेड में सेल की जिसकी रिटर्न डाउन वैल्यू यानी डेप्रिसिएशन काट पीट कर उसकी वैल्यू केवल एक हजार रुपए थी और हमने बेच दी पंद्रह सौ रुपए में। तो अब आप उसकी डिटेल बताइए। अब डिटेल में देखिए कितनी चीजें क्लियर है मुझे कि भाई छह हजार का डेप्रिसिएशन लगा, एक हजार की असेट्स पंद्रह सौ में बेची और बीस हजार की मशीन शेयर्स इशू करने के कारण मिली, शेयर इशू करने के कारण मिली। तो इसका बेस्ट तरीका है कि हम एक अकाउंट प्रिपेयर कर लें। क्या कर लें? एक अकाउंट प्रिपेयर कर लें और इसके लिए जो बैलेंसेज हैं प्लांट अकाउंट के वो लिख लीजिए। प्लांट पहले अट्ठारह हजार रुपए का था, आज नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का है। तो सबसे पहले बैलेंस लिख लीजिए। पहले था हमारे पास अट्ठारह हजार रुपए का और आज है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का। दिख रहा है हमें, देख लीजिए, पहले था अट्ठारह हजार रुपए का और अब है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का। अब जो चीजें हमें पता है वो चीज लिखते चले जाते हैं। एक तो इन्होंने हमसे कहा कि बीस हजार रुपए का तो आपने प्लांट लिया शेयर कैपिटल से, खरीदा जरूर है आपने लेकिन पैसे नहीं दिए शेयर कैपिटल से, तो बीस हजार तो इस चीज के आ गए। इसके अलावा एक हजार रुपए की असेट्स आपने पंद्रह सौ रुपए की बेची, पंद्रह सौ की बेची तो पांच सौ रुपए का फायदा आ गया, पांच सौ रुपए का प्रॉफिट हो गया। और छह हजार रुपए का इस साल लगाया आपने डेप्रिसिएशन। क्या लगाया? डेप्रिसिएशन। यानी कि पंद्रह सौ रुपए का बेचा, छह हजार रुपए का डेप्रिसिएशन, नाइन्टी सिक्स की बची हुई है, यानी टोटल हो गया एक लाख तीन हजार पांच सौ, जिसके अंदर अट्ठारह हजार का ओपनिंग बैलेंस था, बीस की हमने शेयर से खरीदी, पांच सौ रुपए का प्रॉफिट है, डिफरेंस किया तो पैंसठ हजार रुपए की कैश में अब भी खरीदी है। ध्यान लीजिए, जो प्लांट है वो बहुत ज्यादा बड़ा है, हमने खरीदा है बीस हजार रुपए का तो शेयर कैपिटल से ही, बीस हजार का तो शेयर कैपिटल से ही मिल गया मुझे, और इसके बावजूद भी पैंसठ हजार रुपए का और खरीदा। तो सबसे पहले हम इसी को अपने डिफरेंट अकाउंट्स में फीड कर लें, तब हम आगे बढ़ेंगे। तो क्या-क्या चीज है हमारे पास? एक तो हमने खरीदा, परचेज, पैसा गया, परचेज ऑफ प्लांट। एक हमने बेचा, इधर आ जाइए, sale of plant, sale of plant, sale of machine, एक ही बात। इसके बाद हमारे पास दिया हुआ है डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन एडजस्टेड पीएल में देखिए डेप्रिसिएशन, पॉइंट मिलते चले जाइए, इसमें गुडविल हो गया है, डेप्रिसिएशन हो गया है। इसके अलावा इसका ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस भी आप लिख सकते हैं, जो कि पीएल अकाउंट है। भाई पीएल अकाउंट से बैलेंस लिख दीजिए उठाकर कि पीएल में कितना बैलेंस था हमारे पास। तो पीएल में हमारे पास पहले पंद्रह हजार रुपए का, अब पच्चीस हजार रुपए का बैलेंस भी हमने मेंशन कर दिया है। यानी क्वेश्चन के अंदर हमारे पास सेल, परचेज, प्रॉफिट, लॉस, ठीक है, ये सब चीजें थी वो हमने डाल दी। यानी क्वेश्चन में से एडजस्टमेंट का नियर अबाउट जो पोर्शन है वो समाप्त हुआ। अब हम आगे बढ़ते हैं, स्टार्टिंग से क्वेश्चन को करते चले जाते हैं और समझाता चला जाता हूं आपको, इन पॉइंट्स को आराम से पढ़ेंगे। शेयर कैपिटल पहले पचास हजार रुपए की थी, जो बढ़कर अब हो गई है एक लाख रुपए की। यानी कि आपने इस साल पचास हजार रुपए के नए शेयर इशू किए। अब पच्चीस हजार के तो आपने बिजनेस में इशू कर दिए, उनका पैसा तो आएगा नहीं आपके पास, तो बचे हुए पच्चीस का आपने कैश में इशू किए हैं, तो इशू ऑफ शेयर कैपिटल पच्चीस हजार रुपए आपके पास आ गए। पच्चीस हजार रुपए का इनफ्लो आ गया ना, पच्चीस हजार रुपए आपके पास आए।
पचास के इशू किए, पच्चीस के तो असेट्स में और पच्चीस के कैश में, तो पच्चीस कैश में आ गए। इसके बाद हमें दिया हुआ है रिजर्व एंड सरप्लस, जिसका बैलेंस मैं ऑलरेडी डाल चुका हूं। एक है मेरे पास प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस जो पहले चार हजार रुपए के थे या पच्चीस सौ रुपए के रह गए, यानी कोई भी फिक्टिशियस असेट्स राइट ऑफ होती है तो पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट में पंद्रह सौ रुपए की राइट ऑफ हो गई है हमारे पास प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस। तो हमारे पास जो शेयर होल्डर फंड है ये समाप्त हो गया। अब हम पहुंचते हैं डिबेंचर्स पर। डिबेंचर यानी नॉन करंट लायबिलिटी जो 2014 में थी ही नहीं, लेकिन 2015 में पच्चीस हजार रुपए के डिबेंचर लिखे हुए हैं, जबकि हम पहले ही पहली एडजस्टमेंट में पढ़ चुके हैं कि पच्चीस हजार रुपए के डिबेंचर्स और पच्चीस हजार रुपए के शेयर से हमने एक बिजनेस खरीदा, यानी कि इस पच्चीस हजार से भी हमारे पास कोई इनफ्लो नहीं हुआ, कोई इनफ्लो नहीं हुआ। तो अब ध्यान देना, पच्चीस वो, पच्चीस वो, पचास हजार रुपए के शेयर और डिबेंचर का हिसाब हम एक बार और मैच कराएंगे। यहां से टैली हो गया हमारे पास। इसके बाद हमारे पास थी करंट लायबिलिटीज जो हम ऑलरेडी डाल चुके हैं तीनों की तीनों। चौथा है प्रपोज डिविडेंड, कोई एडजस्टमेंट नहीं दी है। जब कोई एडजस्टमेंट नहीं दी है तो करंट ईयर वाली वैल्यू प्रोविजन और प्रीवियस ईयर वाली वैल्यू पेमेंट। तो करंट ईयर वाली वैल्यू आप यहां लिख लीजिए प्रपोज डिविडेंड, और प्रीवियस ईयर वाली वैल्यू यहां payment of dividend. Current year की वैल्यू यहां और प्रीवियस ईयर की वैल्यू यहां। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहां पर हमेशा करंट ईयर होगा एडजस्टेड पीएल में, चाहे वो टैक्स हो चाहे वो डिविडेंड हो, ठीक है। और एडजस्टमेंट में भी दिया हो तो फिर हम अकाउंट बना के फीड करते हैं। क्लियर है हमारा कंसेप्ट? अब हम कंटिन्यू करते हैं। हमारे पास लायबिलिटी साइड कंप्लीट, हम असेट साइड में आते हैं। असेट साइड में करंट असेट्स हम सारी ले चुके हैं। अब हमारे पास है नॉन करंट असेट्स, जिसमें प्लांट हम ले चुके हैं पहले ही, गुडविल हम ले चुके हैं पहले ही, यानी कि क्वेश्चन हमारा पूरी तरह से समाप्त हो गया। क्वेश्चन हमारा पूरी तरह से समाप्त हो गया। लेकिन अब जो समस्या आ रही है वो समस्या क्या है? समस्या यह है, वो है वर्किंग कैपिटल। करंट असेट्स और करंट लायबिलिटीज जो परचेज की गई बिना पेमेंट किए, उनसे हमारी वर्किंग कैपिटल में चेंज आया, लेकिन हमने उस चेंज को यूज नहीं किया। हमने पूरी पूरी वैल्यू अपने लिए यूज की थी, पूरी पूरी वैल्यू अपने लिए यूज की थी। अब आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के लिए। एक तो यह है कि शेड्यूल में कोई चेंज ना करें, शेड्यूल में कोई चेंज ना करें। करंट असेट्स और करंट लायबिलिटी जितनी भी आपने ली हैं उनको आप टोटल कर लीजिए। करंट असेट्स में आपके पास दो असेट्स थी, स्टॉक और डेटर, यानी कि पांच और पंद्रह, बीस हजार रुपए, और इसमें से पांच के घटा दीजिए क्रेडिटर्स, तो अमाउंट बच गई हमारे पास पंद्रह हजार रुपए। तो एक तो तरीका यह है कि हम पंद्रह हजार रुपए अपने source of fund issue of share capital for stock and debtor के नाम से लिख लें। जरूरी नहीं है कि आप स्टॉक ही लिखें। Issue of share other than cash, other या ऐसे लिख लीजिए for working capital, issue of share for working capital, क्योंकि इसमें करंट असेट्स भी हैं, करंट लायबिलिटी भी है, स्टॉक भी है, डेटर भी है और क्रेडिटर भी है। तो स्टॉक को ऐड किया, डेटर को ऐड किया और जो क्रेडिटर्स थे उनको माइनस कर दिया, यहां पर आ गया। और इसका यदि अपोजिट होता, लायबिलिटी ज्यादा होती, करंट लायबिलिटी ज्यादा होती, करंट असेट्स कम होती, तो ये क्रेडिट साइड में होता। तो पूरा का पूरा मेथड आप समझिए, सबसे मेन फोकस पॉइंट ही है। इसी पॉइंट के लिए मैंने इस क्वेश्चन को आपके लिए लिया है कि हमने शेयर और डिबेंचर इशू करने से कुछ असेट्स खरीदी। इसमें एक तो प्लांट खरीदा, तो प्लांट तो मैंने मैच करा दिया, पर प्लांट को तो प्लांट अकाउंट में डाल दिया, तो उसमें जितना कैश का इनफ्लो आउटफ्लो हुआ था केवल वही लिया मैंने। लेकिन जो वर्किंग कैपिटल है उसमें ना तो मैंने स्टॉक की वैल्यू को चेंज किया, ना मैंने डेटर की वैल्यू को चेंज किया और ना ही मैंने क्रेडिटर की वैल्यू को चेंज किया, और अपनी शेड्यूल को मैंने तैयार कर लिया। तो ऐसी सिचुएशन में वर्किंग कैपिटल से जो इंक्रीज हुआ है वो हम डायरेक्टली यहां लिख देंगे issue of share for working capital. और दूसरा जो ऑप्शन है वो ये है कि जितने जितने रुपए की आपने स्टॉक, डेटर और क्रेडिटर लिए थे उतनी ही अमाउंट में शेड्यूल में से करंट ईयर वाली वैल्यू में से कम करके यूज करूं तो भी हमारा फंड फ्लो तैयार हो जाएगा। जैसे यहां पर हमारे पास स्टॉक पैंतीस हजार रुपए का है, जबकि स्टॉक हमने पांच हजार रुपए का शेयर से खरीदा है, तो यहां से पांच कम कर दें। डेटर हमने खरीदे थे पंद्रह हजार रुपए के, तो डेटर में से पंद्रह हजार कम कर दें। क्रेडिटर हमने पांच हजार के लिए थे, तो यहां से क्रेडिटर पांच हजार रुपए के कम कर दें, तब भी हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। फिर हम यहां पर ये पंद्रह हजार रुपए शो नहीं करेंगे। दो तरीके हैं, नॉन करंट असेट्स तो डायरेक्ट हो गई, करंट असेट्स के करंट असेट्स करंट लायबिलिटी के लिए या तो वैल्यूज को चेंज करके तब आप शेड्यूल बनाएं, नहीं तो फिर ये तो करेक्ट वैसे ही बना लें और इसका जो इफेक्ट है वो डायरेक्टली यहां डाल दें। इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका पूरी तरह से समाप्त हो गया। क्वेश्चन में कहीं भी कोई भी पॉइंट्स बचा नहीं है हमारे पास। अब हम यहां से पांच सौ रुपए हमने यहां से यहां डाल दिए। अब हम अपना ये फंड फ्रॉम ऑपरेशन इसको तैयार कर लेते हैं। देखिए फाइव हंड्रेड रुपीज का ये प्रॉफिट हुआ था, इसका टोटल ले लिया हमने फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड, ये दोनों वैल्यू माइनस कर दी फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो अट्ठाईस हजार रुपये फंड फ्रॉम ऑपरेशन आ गया। टोटल सत्तर हजार रुपये बोथ साइड से, और ये आंसर हमारा मैच कर जाएगा। तो आराम से क्वेश्चन को ले लें, क्वेश्चन का हमेशा स्क्रीनशॉट लेते रहना चाहिए सो that कि वो समझ में आ जाए। क्वेश्चन को बार बार पढ़ना चाहिए, उसका सॉल्यूशन जब भी अच्छी तरह समझ में आएगा। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी जो न्यू वीडियोज हैं उनका नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। Thank you, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।